नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की गिरफ्तारी, मैसेज क्या? वाकई लोकतंत्र की पराकाष्ठा है। वाकई मोदी जी जी ट्वेंटी के लिए आपने जो नया शब्द गढ़ा है, जो नया वर्ड गढ़ा है, यूँ कहिए कि नया जुमला गढ़ा है, Mother Of Democracy, वह हमें वाकई कदम कदम पर दिखा रहा है कि किस तरह से देश में Mother Of Democracy का बोलबाला है। और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की गिरफ्तारी को इसी क्रम में देखा और समझा जा सकता है। दोस्तों, सोचिए जरा, एक चुनी हुई सरकार, उस चुनी हुई सरकार का उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia गिरफ्तारी की आहट पाकर गुहार लगाते हैं और मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal से कहते हैं कि मैं तो चला, मेरे परिवार का ध्यान रखना।
आज जब ये जेल भेज रहे हैं मुझको तो मेरी वाइफ घर पे अकेली रहेगी। ये मैं इसलिए कह रहा हूं, मेरा एक बेटा है, मेरा एक बेटा है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ता है और मेरी वाइफ घर पे अकेली रहेगी, वो आजकल बहुत बीमार रहती है। आपको ध्यान रखना है, आपको ध्यान रखना है उसका।
26 फरवरी को जिस समय ये घटना होती है, उस समय रात सारा का सारा मीडिया बस यही खबर चलाता है कि किस तरह से केजरीवाल Manish Sisodia के घर जाते हैं और वहां घर वालों से मिलकर ये आश्वासन देते हैं कि हम तुम्हारा ध्यान रखने के लिए मौजूद हैं।
मैं और मान साहब अभी उनकी वाइफ से मिलके आ रहे हैं। उनकी वाइफ को काफ़ी सीरियस बीमारी है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस, जिसमें ब्रेन जो है वो धीरे-धीरे ब्रेन का कंट्रोल बॉडी के ऊपर ख़त्म होता जाता है। मनीष के जो बेटे हैं वो अभी बाहर पढ़ रहे हैं, तो उनके घर में अकेली हैं वो, और मनीष जी उनका ख्याल रखा करते थे। पर हमने उनको सांत्वना दी है कि, कि चिंता करने की बात नहीं है, आपके पति बहुत साहसी हैं, देश के लिए लड़ रहे हैं, देश को, पूरे देश को मनीष जी के ऊपर गर्व है और हम सब एक परिवार की तरह हैं और सब उनका ख्याल रखेंगे।
वाकई यह Mother Of Democracy का ही एक नमूना है, एक झांकी है। यह सवाल बहुत ज़रूरी है, बहुत अहम है, क्योंकि हमें और आपको यह ध्यान रखना है कि जब एक उप मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री से यह गुहार लगाए कि मेरे परिवार का ध्यान रखना, तब आपको और हमको सोचना होगा कि इसी देश की राजधानी दिल्ली में, मेहरौली में जब सैकड़ों घर ढाए जा रहे थे, महिलाएँ सड़क पर उतरकर अपने घर को ढहते देख रही थीं, चीख रही थीं, रो रही थीं, बच्चों को निकाल रही थीं। सोचिए उस समय वे किससे गुहार लगाती? Mother Of Democracy में कौन था जो इन महिलाओं की आवाज सुनता? दोस्तों, यह सवाल बेहद जरूरी है, यह पूछा जाना कि आखिर जो Mother Of Democracy के पूरे पोस्टर, बैनर हर जगह लग रहे हैं, हर जगह इसका गुणगान हो रहा है, जी ट्वेंटी की जो भव्य तैयारी है, क्या उससे पहले जमीन पर लोकतंत्र को इसी तरह से कुचला जाएगा और उसको कुचलने के लिए पूरी की पूरा सिस्टम, जो अनगिनत एजेंसियां हैं, वह इसी तरह से दौड़ती रहेंगी? क्योंकि ध्यान दीजिए, भाजपा नेता, उनसे जुड़े हुए लोग ये नारा लगा रहे हैं कि Manish Sisodia की गिरफ्तारी तो झांकी है, अब केजरीवाल की बारी है। यानी उनकी तरफ से एजेंडा बिल्कुल सेट है। विपक्ष की सरकार, चाहे वह सरकार कितना भी भारतीय जनता पार्टी या जो हिंदुत्व का एजेंडा है उसके पक्ष में बैटिंग करती हुई नजर आए, वह भी उन्हें गवारा नहीं। और जिस तरह से विरोध प्रदर्शन में उतरे Aam aadmi party के सांसद संजय सिंह, दिल्ली के मंत्री गोपाल राय को और अनगिनत टीम वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया, उससे भी संदेश बहुत साफ है कि इस तरह से विरोध प्रदर्शन करना भी मुश्किल होता जाएगा। यहां हम आपको याद दिला दें कि इससे पहले Aam aadmi party के जो सरकार है उसके जो मंत्री सत्येंद्र जैन को गिरफ्तार किया गया और अब Manish Sisodia की गिरफ्तारी बहुत गंभीर संकेत दे रही है। मामला सिर्फ एक सरकार का नहीं है। हमने 2014 से लेकर अब तक देखा है कि विपक्ष के नेता हों, विपक्ष की सरकारें हों, उन पर हमला लगातार, अगर आप ग्राफ देखेंगे, बहुत ही तीखा, बहुत ही सीधा और लगातार बेशर्म होता जा रहा है। खरीद फरोख्त करना, तमाम एजेंसियों की दबिश देकर सरकारों को पलटवाना, सरकारें गिराना, और जो विपक्ष की सरकारें चल रही हैं उन पर लगातार यह दबाव बनाए रखना कि कभी भी कोई भी ऑपरेशन लोटस हो सकता है और सबके बारे में लोकतंत्र को बचाने के तमाम खंबे पूरी तरह से खामोश रहेंगे, कहीं से भी कोई मदद नहीं मिलेगी। मुझे लगता है यह जो पूरा सिनेरियो है, यह जो पूरा परिदृश्य है, यह बता रहा है कि लोकतंत्र किस तरह से एक दूसरे ढंग के तंत्र में बीत गया है, तब्दील हो गया है, जहां पर सिर्फ एक ही पार्टी है, एक ही पार्टी का डंडा है और देश का कानून और संविधान पूरी तरह से दरकिनार कर दिया गया है। मिसाल के तौर पर हमें याद रखना चाहिए कि 2014 के बाद किस तरह से पूर्व गृह मंत्री, वित्त मंत्री, कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम को गिरफ्तार किया गया। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, कर्नाटक के जो कांग्रेस के प्रमुख डी के शिवकुमार किस तरह से लगातार निशाने पर रहे, किस तरह से लगातार निशाने पर बने हुए हैं, उनके खिलाफ तमाम एजेंसियां काम कर रही हैं। शिवसेना के नेता संजय राउत, एनसीपी के नेता अनिल देशमुख और नवाब मलिक। सिर्फ इतना ही नहीं, तेलंगाना हो, आंध्र हो, केरल की सरकारें हों, ये सब सीधे सीधे निशाने पर रही हैं। इनके खिलाफ जब मन आता है तब केंद्र सरकार अपनी एजेंसियों के घोड़े दौड़ा देती है। मामला यहां बहुत साफ है और बहुत सीधा है कि विपक्ष किसी भी रूप में मोदी सरकार को बर्दाश्त नहीं है। दोस्तों, आप भी सोच रहे होंगे और तमाम मीडिया यह बताने पे लगा हुआ है कि दरअसल यह भ्रष्टाचार का मामला है। Manish Sisodia पर जो लीकर पॉलिसी है, जो शराब की पॉलिसी थी, उसको लेकर सवाल था, उसको लेकर सारा का सारा मामला बनाया गया। लेकिन एक सवाल जो मैं आपके जरिए सरकार से पूछना चाहती हूं कि सरकार जी, थोड़ा यह भी बताइए कि बाकी भ्रष्टाचार आपको दिखाई देता है कि नहीं दिखाई देता है। पूरे देश ही नहीं, पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से हिडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई, जिसने सीधे सीधे सवाल पूछा मोदी सरकार से, क्योंकि मोदी सरकार की मेहरबानियों से उनके जो प्रिय उद्योगपति हैं अडानी जी, वह कहां से कहां अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचे, दुनिया के अमीरों में तीसरे नंबर तक पहुंचे। और उसके बाद हिडनबर्ग की रिपोर्ट ने बताया कि यह सारा का सारा मामला किस तरह से फर्जीवाड़ा था, किस तरह से शेल कंपनियों के जरिए पैसा आया, किस तरह से निवेश हुआ, यह सब हम आपके साथ पहले भी साझा कर चुके हैं और इसे देश और दुनिया देख चुकी है। लेकिन आप देखिए, क्या एक नजारा, क्या एक दबिश, क्या एक पूछताछ अडानी जी से कर पाई यह सरकार? क्या एक एजेंसी नोटिस तक भेज पाई? इसके उलट जो हमें दिखाई दिया कि बाकी सारी सरकारें तो खामोश रहेंगी ही, लेकिन यहाँ पर बैंक के बाद बैंक अडानी जी के डूबते हुए शेयर को बचाने के लिए सामने आए और उन्होंने कहा कि हम लोन देने को तैयार हैं और हमारा और आपका पैसा जो एलआईसी में लगा है वह तो अडानी जी की झोली में पहले ही जा चुका है। यानी जब अडानी जी भ्रष्टाचार करें, जिसके बारे में पुख्ता सबूत हैं, जिसको वो चैलेंज तक नहीं कर पा रहे, तब ये तमाम एजेंसियाँ खामोश रहती हैं, क्योंकि ये तमाम एजेंसियाँ दरअसल पॉलिटिकल एजेंसियों में तब्दील हो चुकी हैं या सिर्फ और सिर्फ काम करती हैं मोदी जी के इशारे पर, उनकी सरकार के इशारे पर। इन्हें सिर्फ भ्रष्टाचार नजर आता है विपक्ष की सरकारों और विपक्ष के नेताओं में। इसके अलावा ही अगर आप ध्यान से देखिए कि कर्नाटक जहाँ चुनाव होने हैं, वहाँ एक के बाद एक अनगिनत खुलासे इस तरह के हुए कि कर्नाटक में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है वो कितने बड़े पैमाने पर करप्शन में लिप्त है, भ्रष्टाचार में लिप्त है। ठेकेदार के बाद ठेकेदार आत्महत्या करने पर मजबूर हुए और सबने तकरीबन लिख कर दिया कि पूरा सिस्टम भाजपा ने जो बनाया है वह इतना करप्ट है कि वह अपना काम नहीं कर पा रहे। लेकिन कहीं ईडी नहीं, कहीं सीबीआई नहीं, कहीं पुलिस की दबिश तक नहीं। ये जो सारा का सारा मामला चल रहा है, यह जो नया नॉर्मल है, दरअसल यही लोकतंत्र को खत्म करने की दिशा में बढ़ा हुआ कदम है। और इसी क्रम में देखिए Neha Rathore, जी हाँ, Neha Rathore जो पिछले कुछ समय से उन्होंने अपनी अलग पहचान बनाई, जिन्होंने यह साबित किया कि नौजवानों के अंदर जो प्रतिभा है उसे सिर्फ हिंसा की ओर नहीं मोड़ा जा सकता, उसे सिर्फ अश्लीलता की तरफ नहीं मोड़ा जा सकता। वह दमखम के साथ अपनी देसी जबान में, भोजपुरी में सरकार से सवाल पूछती है। UP Mein Ka Ba, ये जो पूरा गाना उनका सेकंड आया, इसे लेकर जिस तरह से योगी सरकार बौखलाई, मोदी सरकार बौखलाई, इसके नमूने हमारे सामने हैं। अब देखिए Neha Rathore उस तरह से जो हिंदुत्व ब्रिगेड के निशाने पर लोग हैं, वह जुनैद नहीं है, वह मुसलमान नहीं है, वह मेव समुदाय से जुड़ी हुई नहीं है, वह बिल्किस नहीं है, वह Neha Rathore हैं, यानी एक हिंदू महिला हैं, लेकिन वह हिंदू महिला इनके हिंदुत्व वाले फ्रेमवर्क को चुनौती दे रही हैं, लिहाजा उन्हें यह नोटिस मिलता है और सारे के सारे कानून और नियम को धता बताकर उनके पति से इस्तीफा लिया जाता है, दबाव बनाया जाता है। तो यह है Mother Of Democracy में डेमोक्रेसी मोदी जी। इसी क्रम में बहुत ज़रूरी है याद करना, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं देश की राजधानी दिल्ली में जो राजनीति चल रही है, जो बड़ी तेजी से करवट ले रही है, इसी राजधानी में तीन साल पहले, जी हाँ, ठीक तीन साल पहले इसी देश की राजधानी को साजिश के तहत जलाया गया था। हिंसा हुई थी यहां पर, बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान हुआ था, सब कुछ सबके सामने हुआ था। और यहां मैं आपके साथ ये पूरे फख्र के साथ कह सकती हूं कि तीन साल पहले भी न्यूज़ क्लिक ने ग्राउंड पर जाकर बेबाक रिपोर्टिंग की थी और तीन साल होने पर भी हमने पूरी सीरीज चलाई, लोगों को बताया कि भूलना नहीं, याद रखना जरूरी है कि वे कौन लोग थे जो हिंसा में शामिल थे, वे कौन लोग थे जो इस हिंसा को बचाने की कोशिश कर रहे थे। और क्या विडंबना है Mother Of Democracy में कि जो लोग हिंसा को बचाने की कोशिश कर रहे थे वे लोग आज भी सलाखों के पीछे हैं, चाहे उमर खालिद हों या फिर उस तरह के तमाम अनगिनत लोग जिनके ऊपर मामले हैं। और ऐसे में ही बहुत जरूरी है दिल्ली की चुनी हुई सरकार से भी सवाल पूछना। तीन साल पहले Aam aadmi party की सरकार यहां पर थी जैसे अभी है, लेकिन उस समय सरकार ने जमीन पर उतरकर हिंसा को रोकने की कोशिश नहीं की, हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे और शायद वह सोच रहे थे कि यह उन पर हमला नहीं है। तीन साल बाद देखिए कि वहां से जो आग लगी थी उसमें, उसकी जद में Manish Sisodia जी का घर भी आया। Aam aadmi party पर हमला लगातार तेज हुआ। शायद आज बहुत जरूरी है जो लोग सोच रहे हैं कि यह सिर्फ Aam aadmi party के एक नेता पर हमला है, जो ये सोच रहे हैं कि वे बचे रह जाएंगे, उन्हें जागना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह हमला सिर्फ एक पर और दूसरे पर नहीं, यह हमला हम सब पर है, लोकतंत्र पर हमला है। और जब मैं पूरा का पूरा राजनीतिक परिदृश्य देख रही हूं, जिस तरह से सारी चीजें गड़बड़ हो रही हैं, Mother Of Democracy में डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र पर हमला है, तब मुझे याद आते हैं रघुवीर सहाय। जी हाँ, वरिष्ठ कवि और पत्रकार रघुवीर सहाय की ये पंक्तियां मानो हमारे देश का भविष्य कह रही हैं। जब वह कहते हैं, निर्धन जनता का शोषण है कहकर आप हंसे, लोकतंत्र का अंतिम क्षण है कहकर आप हंसे, सबके सब हैं भ्रष्टाचारी कहकर आप हंसे, चारों ओर बड़ी लाचारी कहकर आप हंसे। कितने आप सुरक्षित होंगे मैं सोचने लगा, सहसा मुझको अकेला पाकर फिर से आप हंसे। जी हाँ, बहुत ज़रूरी है कि हम और आप सत्ता के सामने अकेले खड़े ना हों। हम और आप जब खड़े हों तब हमारे साथ वे तमाम लोग हों, वे तमाम कड़ियां हों जो लोकतंत्र को बचाना चाहती हैं, जिंदा रखना चाहती हैं। आज के दौर में मीडिया को जिंदा रखना है, मीडिया में खबरों को जिंदा रखना है, तो शायद बहुत ज़रूरी है हमारा और आपका मिलकर खड़ा होना। शुक्रिया।